फ्रेंड, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर CBSE बोर्ड के छात्रों के लिए, दसवीं बारहवीं छात्रों के लिए सबसे बड़ा अनाउंसमेंट जो है CBSE बोर्ड यानी कि देश के शिक्षा मंत्री ने कर दिया। दसवीं बारहवीं के एग्जाम को लेकर उन्होंने हाल ही में कहा था कि छात्रों की राय को सुनी जाएगी, लेकिन इसी बीच एक और बड़ी अनाउंसमेंट हुई है जो दसवीं बारहवीं छात्रों के लिए हुई है। वहीं हम बात करें CBSE बोर्ड के एग्जाम को लेकर फाइनल डेट से पहले सबसे बड़ी जो राय जो शिक्षा मंत्री ने कहा था कि देश के सभी पेरेंट्स, टीचर्स और स्टूडेंट्स की राय हमसे सुनी जाएगी, लेकिन स्टूडेंट्स की राय बताए तो स्टूडेंट्स देश भर में जो छात्र हैं ऑनलाइन एग्जाम को लेकर मांग करने लगे हैं। आप लोग उनको कमेंट्स जो हैं स्टूडेंट्स से जो लगातार ऑनलाइन कमेंट्स की कर रहे हैं उनको लेकर आप जो कमेंट्स है उनके स्क्रीन पे देख सकते हैं। CBSE बोर्ड के छात्र आप इस तरीके से स्क्रीन पे फ्लैश हो रहे हैं कमेंट्स, आप इन सारे कमेंट्स में देखेंगे तो छात्र एक ही बात को बार बार दोहरा रहे हैं, ऑनलाइन एग्जाम यानी कि वी वांट online exam, यानी कि इसको लेकर क्यों कहा जा रहा है देश भर में पूरी साल जो आपकी पढ़ाई है ऑनलाइन ही चली है। तो ऐसे में छात्रों की मांग है कि ऐसे में दो हज़ार इक्कीस की जो बोर्ड परीक्षा है भी CBSE बोर्ड को ऑनलाइन लेनी पड़ेगी, क्योंकि सबसे बड़ी बात जो निकल के सामने आ रही है देश में केसेस लगातार इंक्रीज हो रहे हैं, तो ऐसे में हम बोर्ड एग्जाम सेंटर पे यानी कि ऑनलाइन एग्जाम को लेकर मांग आ रही है। उसी बीच देश के जो आपके एजुकेशन मिनिस्टर हैं वो रमेश पोखरियाल जी ने बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है। उन्होंने कहा है कि छात्रों को लेकर जो है हर एक बात को सुनी जाएगी। इसको लेकर उन्होंने एक कैंपेन को यानी कि उन्होंने एक campaign will be launch by यानी कि एजुकेशन मिनिस्टर ने एक कैंपेन को लॉन्च किया है जो स्टूडेंट्स, पेरेंट्स और टीचर्स की बातों को सुनेगी, यानी कि स्टूडेंट्स बात, टीचर्स और पेरेंट्स की बातों को सुनने के लिए कैंपेन को बनाया है जो स्टूडेंट्स टीचर की बातों को बारीकी से सुनेगी, उसके बाद फैसले किए जाएंगे, यानी कि एग्जाम कंडक्ट होंगे। इससे पहले आपकी जो है एक कैंपेन को लॉन्च कर दिया एजुकेशन मिनिस्टर ने। दसवीं बारहवीं छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खबर होने वाली है कैंपेन। इसके पहले उन्होंने हैशटैग को दिया है, हैशटैग के साथ आप कमेंट्स करेंगे, यानी कि हैशटैग के साथ आप अपने क्वेश्चन कि बोर्ड एग्जाम्स को मई के लिए डिले किया जाना चाहिए नहीं चाहिए, या बोर्ड एग्जाम्स को पोस्टपोन किया जाना चाहिए, सिलेबस को लेकर जो बातें आ रही है एग्जाम को ऑनलाइन कराना चाहिए, इसको लेकर उन्होंने कहा है। आप लोग एक हैशटैग दिया है, उसके साथ साथ उन्होंने एक कैंपेन को भी बना दिया है, यानी कि कैंपेन को भी लॉन्च कर दिया है जो आपकी बातों को सुनेगी, यानी कि स्टूडेंट यानी कि एजुकेशन मिनिस्टर जो है सीधा सीधा पूरी तरीके से हर एक प्रयास करेंगे आपकी बातों को सुनने का। मैं उन छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खबर होने वाली है दो हज़ार इक्कीस में बोर्ड एग्जाम की परीक्षाओं में शामिल होने वाले हैं। एजुकेशन मिनिस्टर ने हैशटैग दिए हैं, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे, क्योंकि CBSE बोर्ड की हर एक फैसले से पहले स्टूडेंट्स की राय ली जा रही है, कैंपेन को बनाया गया है। सबसे अच्छी बात जो इस पर देखा जा रहा है कि कैंपेन यानी कि कैंपेन जो है केवल आपकी बातों को नज़र रखने के लिए स्टूडेंट्स किस तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं, स्टूडेंट्स का क्या मांग है, यानी कि अभी तक दो तीन बातें को साफ होता दिख रहा है। एक तो सबसे बड़ी जो हाईली डिमांड की जा रही है स्टूडेंट्स द्वारा मई के लिए बोर्ड एग्जाम को पोस्टपोन किया जाना चाहिए। दूसरी जो सबसे बड़ी बात जो की, की जाने लगी है ऑनलाइन एग्जाम को लेकर की जाने लगी है। लेकिन ऑनलाइन एग्जाम को लेकर एक बात मैं आपको और भी क्लियर कर दूं कि ऑनलाइन एग्जाम को लेकर जो बातें चल रही है, लेकिन इसको लेकर पॉसिबिलिटीज़ की पूछेंगे कि इसके कितने चांसेस है, तो इसकी आप मान लीजिए नाइन्टी परसेंट चांसेस है कि ऑनलाइन एग्जाम बोर्ड नहीं करवाएगी। CBSE बोर्ड ने पहले भी अपनी बोर्ड एग्जाम की जो तैयारियां है ऑफलाइन अकॉर्डिंग टू ऑफलाइन किया है, तो ऑनलाइन एग्जाम्स नहीं कराए जा सकते हैं। छात्रों की मांग ऑनलाइन एग्जाम को लेकर जरूर है, लेकिन एग्जाम्स आपके ऑफलाइन ही होंगे, ऐसा CBSE बोर्ड चाहेगी और CBSE बोर्ड ऑफलाइन यानी कि ऑनलाइन एग्जाम के पक्ष में बिल्कुल भी नहीं होगी। CBSE बोर्ड आपकी ऑनलाइन एग्जाम तो नहीं कराएगी, CBSE बोर्ड ऑफलाइन एग्जाम कराएगी। तो इस तरीके से जो बातें हैं ये पूरी तरीके से ऑनलाइन एग्जाम को लेकर तो ना ही आप समझिए, क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम CBSE बोर्ड नहीं करा सकती है, लेकिन ऑफलाइन एग्जाम ही होंगे। तो ऐसे में एक सवाल जो सबसे बड़ा जो उठने लगा है छात्रों द्वारा, जब ऑफलाइन एग्जाम्स होंगे तो छात्रों को ऑफलाइन क्लास लेने का भी मौका मिलना चाहिए, यानी कि थ्री मंथ की physical classes before the exams, यानी कि बोर्ड एग्जाम से पहले स्टूडेंट्स को थ्री मंथ की फिजिकल क्लासेस चाहिए। इस तरीके से कई सारी बातें हैं।
डाउटनट बच्चों, अगर आपके किसी भी क्वेश्चंस में डाउट आ जाए या आपसे सोल्व ना हो पाए, बस क्वेश्चंस की फोटो लो, क्वेश्चंस को सही से क्रॉप करो, उसे भेज दो, वीडियो में सॉल्यूशंस आपको मिल जाएगा जस्ट इन फाइव सेकेंड। चाहे वो क्वेश्चंस आपके होमवर्क का हो, फिर चाहे CBSE बोर्ड का हो, UP Bihar Maharashtra Rajasthan या किसी अन्य बोर्ड का हो, या Class 6 से लेकर 12th तक के क्वेश्चन हो, IIT-JEE Mains and Advanced के क्वेश्चन हो, या फिर चाहे आपके सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी, इन सभी क्वेश्चंस का जवाब मिलेगा आपको डाउटनट ऐप पे। साथ ही साथ डाउटनट पे चल रही है Class 9 से 12th तक की हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम में Live Classes, यानी आपकी अब हर पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पे। तीन करोड़ से ज्यादा बच्चे अपनी पढ़ाई कर रहे हैं डाउटनट ऐप पे, तो आप भी डाउनलोड करिए डाउटनट।
हम आपकी हर एक बातों को वहाँ पे CBSE बोर्ड के सामने उठा रहे हैं ताकि CBSE बोर्ड के फैसले लेने से पहले हर एक स्टूडेंट्स की राय को सुनी जाए। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वहीं चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि इसी तरीके से CBSE बोर्ड की हर एक इंपॉर्टेंट अपडेट्स और आपकी हर एक बातों को हम आगे तक उठाते हैं। तो अभी इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।